Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Guys आपका हमारे चैनल में स्वागत है। तो ये आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ टेंथ क्लास के मोस्ट MCQ science में, जो कि आपके आप बायोलॉजी पोर्शन में पूछे जाते हैं। ये आपके पूरे 20 MCQ है और ये हर साल आपके क्वेश्चन में, आपके पेपर में देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अब की बार 2024 में आपको इनमें से ही क्वेश्चन MCQ मिलने वाले हैं। ऐसे ही हम आपके फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों के MCQ लाने वाले हैं। ये हमारा सबसे पहले बायोलॉजी का है, जो कि हमारे बायोलॉजी में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये पूरे 20 MCQ आप इनको एकदम रट लें, क्योंकि आपके 20 नंबर के MCQ आने वाले हैं और आपको इसमें से आपके 8 से ये 7 क्वेश्चन मिलने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में क्या कहा है कि लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर प्राप्त होने वाली गैसीय उत्पाद है। यानी जब आप लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर जो हमें प्राप्त होता है वो गैसीय उत्पाद कौन सा है, तो हमारा होता है Na2O2। ठीक है गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि एक भूरे रंग का चमकदार तत्व X को वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काला हो जाता है, इस तत्व का नाम लिखिए। कि जब हम क्या करते हैं, जब भूरे रंग के चमकदार तत्व को X को वायु की उपस्थिति में गर्म करते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है, हमें प्राप्त होता है गाइस कॉपर Cu। देखो द्वार कोशिकाएं पाई जाती हैं, यानी जो द्वार कोशिकाएं होती है वह काहे में पाई जाती है, तो वह आपकी पाई जाती है रंध्रों में। ठीक है गाइस, इसी तरीके से हम अपने जो हमारा मैथ है, हिंदी है, सभी के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपको अपने इस चैनल पर बताते हैं। तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को भी लाइक करें। वह कौन सी शिरा है जिसमें शुद्ध रुधिर प्रवाहित होता है, तो वह कौन सा है गाइस, वह है हमारा पाल्मोनरी। ठीक है, मनुष्य में ग्रास नली की लंबाई होती है, यानी जो ग्रास नली होती है जो आपको खाना जाता है उसमें आपकी जो लंबाई होती है उसकी लेंथ पूछिए कितनी होती है, तो उसकी जो लेंथ होती है वो होती है 25 टू 30 सेंटीमीटर। ठीक है, और ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि कितनी बार आपके पेपर में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निषेचन के बाद पुष्प का कौन सा भाग फल में परिवर्तित हो जाता है, यानी कि जब आपके पेड़ पर, देखा आपके जो पेड़ पर थोड़े थोड़े फूल आते हैं तो उसका कौन सा भाग आपका किसमें, आपके फल में बदलता है, तो होता है आपका अंडाशय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पित्तरस का स्राव होता है, यानी कि जो आपका पित्तरस होता है उसका जो स्राव होता है वो काहे में होता है, तो आपको किसमें होता है, वो होता है आपका यकृत में। बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है, और ये भी आपका मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, क्यों, क्योंकि कितनी बार ये आपके पेपर में पूछा गया है, बल्कि आपके बड़े कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है। तो किस विटामिन की कमी से होता है, विटामिन बी वन की कमी से आपका बेरी बेरी रोग होता है।
मनुष्य में लाल ग्रंथियों की संख्या होती है, या जो मनुष्य होता है उसमें लाल ग्रंथियों की संख्या कितनी होती है? तो वो होती है आपकी तीन जोड़ी। निम्नलिखित में से कौन सा जंतु हार्मोन है? तो कौन सा होता है आपका थायरोक्सिन। क्या होता है जो आपका जंतु हार्मोन है। एक गतिमान आवेशित कण उत्पन्न करता है, और ये भी आपका क्या है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये MCQ भी आपका कितनी बार आपके पेपर में पूछा गया है। तो अगर उसने कहा जब गतिमान आवेश होता है तो क्या उत्पन्न करता है, तो आपका चुंबकीय क्षेत्र विद्युत क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है, ठीक है। सी BaCl2 और Na2SO4, जब दो आपके सॉल्ट जब क्रिया करते हैं तो आपका क्या बना हुआ है, BaSO4, यानी कि जो आपका Ba था वो आपका SO4 के साथ चला गया, और जो आपका Cl2 और आपका Na2 में एक साथ चला गया, देखिए BaSO2 एक साथ हो गए और 2 आपका यहाँ पर बाहर आ गया और आपका Na प्लस Cl क्या आ गया, आपके बाहर आ गए। तो उपयुक्त क्रिया का उदाहरण है, और ये भी आपका मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपका MCQ में पूछा जाता है। तो ये जो आपका बताया क्या, देखो भाई इसमें दो आपके सॉल्ट बने, एक आपका ये बनाया कि गैस अलग हो गई और आपका क्या हो गया, लिक्विड अलग हो गया। तो ये होती है आपकी द्विविस्थापन अभिक्रिया, जिसमें आपके दो पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। एक इलेक्ट्रॉन वेग से वेग से एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत गति कर रहा है, इलेक्ट्रॉन पर लगने वाला बल होता है, तो वो आपका होता है F equal E V B, ठीक है। तो जो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है कि विद्युत ऊर्जा की इकाई है, और ये आपका मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि कितनी बार ये आपके पेपर में पूछा जा चुका है। तो जो आपको विद्युत ऊर्जा की जो इकाई है वो आपको होता है वाट सेकंड। डायनेमो परिवर्तित करता है, ये जो आपका विद्युत जनित होता है वो आपके किस चीज को परिवर्तित करता है, तो वह क्या करता है, वो आपकी यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अमोनिया का यूरिया में परिवर्तन करता है, यानी कि जो हमारा शरीर होता है, जो हमारी बॉडी के अंदर होता है, ठीक है, ऐसा हमारा स्ट्रक्चर होता है कुछ, ठीक है, उसके अंदर क्या हमारा जो होता है, तो उसने पूछा है कि जो हमारा अमोनिया को वो यूरिया में परिवर्तित करता है, जो अमोनिया होता है इसको यूरिया में परिवर्तित कौन करता है, तो कौन करता है, वो होता है हमारा यकृत, जो कि हमारे क्या करता है, हमारे अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित कर देता है। आहार नाल के पेशी संकुचन को कहते हैं, तो क्या कहते हैं कि इसको बोलते हैं हमारा कर्मानु कर्माकुंचन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा है कि पाल्मोनरी शिरा खुलती है या और रुधिर लाती है, यानी किस साइड से खुलती है और रुधिर लाती है, तो लाती है आपकी बाई अलिंद से, यानी कि बाई अलिंद में।
देखिए आपको हमारा लास्ट क्वेश्चन है, देखो निम्नलिखित में से मनुष्य की लार में पाया जाता है, और ये क्या आपका मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके पेपर में कितनी बार पूछा गया है। जो आपका निम्नलिखित मनुष्य की जो लार होती है, जो आपकी राल होती है उसमें पाया जाता है, यानी कि आपको इसमें क्या पाया जाता है, तो उसमें पाया जाता है आपका टायलिन। ठीक है ये हमारे पूरे 20 MCQ थे गाइस, जो कि अक्सर करके हमारे पेपर में पूछे जाते हैं। ठीक है, ऐसे ही हम हमारे चैनल पर जाकर देखिए, आपने हमने मैथ के और आपके हिंदी के और हमारे ड्राइंग के भी, ठीक है, जो हमारी ड्राइंग थी उसके भी और आपके एसएसटी के भी, आपके सभी सब्जेक्टों के मोस्ट इंपोर्टेंट MCQ बताए हैं। और इस पर हम अपने 10th क्लास और हमारे क्या 9th क्लास के स्टूडेंट पर हमारे मैथ की क्लास भी चलती है। ठीक है गाइस, तो आपका बोर्ड एग्जाम जैसे आपको पता है 22 फरवरी से स्टार्ट होने वाला है। ठीक है, तो हम आपको अपने इस चैनल पर मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले हैं, चाहे आपके MCQ हो, चाहे आपके शॉर्ट हो, चाहे आपके लॉन्ग हो। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को भी लाइक करें, और आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Thank you.